अज़ा पास एक लेंड की मेंजरमेंट है तो यह सारी मेंजरमेंट से मीटर्स में तो हम चाहते हैं कि हम इस लैंड को दो इकुल पार्ट्स में डिवाइड करें तो दो इकुल पार्ट्स में हमारा रोड है इस साइड से तो हम चाहते हैं कि रोड की साइड में इसको डिवाइड करें तो अब हमें पाता नहीं है कि जो यह पॉइंट है करेंगे वह कहां पर आएगा तो फाइंड करने के लिए हमें क्या करना है सबसे पहले तो हम इस प्लॉड का टोटल एरिया फाइंड करना है तो उसके बाद हम वह पॉइंड डिटर्माइन कर सकते हैं तो हम एजिम करेंगे हुए लैंड जो है यह ऐसे डिवाइड हो रहा है तो हमें यह पॉइंट डूड़ना है कि यहां से इसकी डिस्टर्माइन करेंगे तो हमें यह पॉइंट डूड़ना है इस पॉइंट की लोकेशन क्या है वह है वह फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें एरिया चाहिए फाइंड कारने के लिए हमें आव्ट्र पाँच मेजर मेजमेंस नुग पाता है लेकिन हमें नहीं दो मेजर्मेंट उर चाहिए वो दो मेजर्मेंट्स ये वाली है एक दो में ये मेजर्मेंट पता होने चाहिए और ये वाली मेजर्मेंट्स तो ये मेजर्मेंट्स हमने फील्ड में पहले ही लिए रखी है ये वाली मेजर्मेंट्स जो ये 43.95 और ये वाली है 35.58 तो हम क्या करेंगे हम इस फिकर का कुछ नाम देंगे ये लैंड है इसका नाम हम देंगे A, B, C, D, E और ये पॉइंट जो है जो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेगा इसका नाम हम रखेंगे हम F सबसे पहले इस प्लोट के अरिया फाइंड करने के लिए हम तीन ट्रींगल के अरिया फाइंड करेंगे A, E, D, A, D, B and D, C, B तो इन ट्रींगल A, E, D तीन साइड हम देंगे A, 25.37 B, 43.95 C, 23.65 तो इस निकालते हैं A, P, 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 C, By 2 तो हम समी पेरिमेटर बोलते हैं तो हीरोंस फार्मला की मज़चे में फाइड करते हैं 25.37 प्लस 43.95 प्लस 23.65 डिवाइड बोलते हैं तो हमारा रहा है 46.49 तो एरिया of triangle A, E, D equal to root of S S minus A S minus B S minus C तो हम कालकुलेट करेंगे directly S under root of 46.49 multiplied by 46.49 minus 25.37 46.49 minus 43.95 46.49 minus 23.65 तो यह हमारा एरिया है यह हमारा आएगा calculate करने के बाद यह हमारा एरिया है हमारा रहा है 238.67 square meter similarly हम A, D, B का find करेंगे और फिर D, C, B का 21.70 Kaskचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचे करेंगे 意ोआपफधे बचाचचचचचचचचचचचचचच drei करेंगे Do 655.700 B- 45 65 moje 65 65 65 64 65 65 67 65 66 तो टोटल एरिया जो हमार आविया फिल्ड का करा तोट मैं बारोपय का बारोपय को अज़ते हैं के आविया जोट्वाय को तो टाम के लिए घज़ते हैं दोटने सेटे इंपल तो टाम के लिए। तो जो धीषिल्ड है इसका टोटल एरिया हमारा आगया हit 2,040,776 हमारा टोटल एरिया आगया है फीजड का तो अब हमें क्या करना है करना हैसर अब 함 इस फील्ड को दो पार्ट में डिवाइड करा चाह रहे हैं तो एक कोड़लेटल एएडी एफ और डी सी बी एफ तो हम चाहते हैं कि एरिया ओफ एएडी एफ एक्वल्स टो एरिया ओफ बी सी डी एफ तो हम चाहते हैं कि यह एरिया इस एरिया की एक्वल हो तो लेकिन जो एरिया एएएडी एफ है यह दो ट्रेंगल में डिवाइड हुआ है तो एरिया ओफ ट्रेंगल एएडी प्लस एरिया ओफ ट्रेंगल एडी एफ यह वाला कोडिलेटरल भी एरिया ओफ ट्रेंगल बी सी डी प्लस एरिया ओफ ट्रेंगल बी डी एफ तो अगर हम देखेंगे यह दोनो एरिया जो है इसका हाफ होंगे 1040.76 divided by 2 तो हमारा आजाएगा 1040.76 divided by 2 तो 520.38 आ रहा है हमारा तो एरिया एडी हमने कैलकुलेट किया हुआ है 238.67 एरिया ओफ ट्रेंगल एडी एफ एरिया ओफ बी सी डी भी हमने कैलकुलेट किया हुआ है 265.95 प्लस एरिया ओफ ट्रेंगल बी एफ एक उस तो 520.38 इनको हम इक बेट करेंगे तो हमें आएगा 238.67 प्लस एरिया ओफ ट्रेंगल ADF equals to 520.38 265.95 प्लस एरिया ओफ ट्रेंगल BDF 520.38 तो एरिया ओफ ट्रेंगल ADF equals to 520.38 minus 238.67 तो एरिया ओफ ट्रेंगल BDF equals to 520.38 minus 265.95 तो एरिया ओफ ट्रेंगल BDF equals to 520.38-238.67 तो एरिया ओफ ट्रेंगल BDF एरिया ओफ ट्रेंगल BDF equals to 520.38 minus 265.95 तो एरिया ओफ ट्रेंगल BDF इसका एरिया हमें मिल गया है लेकिन एरिया हमें पता है लेकिन बेस पता नहीं है तो एरिया किसी भी ट्रेंगल का जो होता है वो होता है one half of base into height नहीं 시작 खेंने की बेस पता है नहीं हइफ पता है और नहीं ही इस ट्रेंगल की बेस पते हैं और हम हम इसकी height altitude find कर सकते हैं तो हम उसकी मदस से जो है इसकी base calculate कर सकते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे जो area हमारा यह है ट्रैंगल ADB area of triangle ADB जो हमने calculate किया हुआ है 536.14 तो हम क्या करेंगे हम एक perpendicular draw करेंगे यहां D से इस line पे इस पॉइंट का हम नाम रखेंगे जी तो area of triangle ADB 1 half of base into altitude 1 by 2 AB into DG 536.14 AB की length हम ही पता है 30.35 multiplied by DG तो अब DG जो हमार आएगा 536.14 multiplied by 2 divided by 30.35 तो हमारा रहा है 35.33 तो इस DG की मदद से अब हम इस triangle की base भी find कर सकते है इस triangle की भी base find कर सकते है अब लिखेंगे हम area of triangle ADF equals to 1 by 2 base AF और जो इसकी altitude है वो आएगी यह DG क्योंकि हमें पता है चाहे हमारा acute angle triangle अगर होगा तो इसकी altitude जो है ऐसे आती है है तो इसकी base AF areas का 281.71 1 by 2 AF हमें calculate करना है वो जो DG है 35.33 AF equals to 281.71 multiplied by 2 whole divided by 35.33 281.71 multiplied by 2 whole divided by 35.33 तो जो यह AF है यह आपका गया 15.95 similarly यह वाला triangle area of triangle BDF equals to 1 by 2 base FB height DG तो area X का यहाँ पे 254.43 1 by 2 FB FB जो है वो हमें find करना है और DG जो है 35.33 तो जो हमारा FB है 254.43 multiplied by 2 divided by 35.33 तो यह हमारा आजाएगा 14.40 तो जो यह लेंग्ध है हमारी पॉइंट F जो हमारा आगया AF 15.95 और जो हमारा FB है 14.40 अब हम इसको चेक भी कर सकते हैं AB जो है वो AF plus FB 15.95 और 14.40 जो हम इसको एड करेंगे 15.95 प्लस 14.40 यह हमारा आ रहा है 30.35 तो इस method से हमने क्या किया जो हमारा pentagon shape में जो field था उसको हमने 2 equal parts में divide किया यहनि कि जो F point है वो यहां से 15.95 की दूरी पे है और अगर B से ले जाएंगे 14.40 की दूरी पे है जो यह वाला method यह पूरा accurate है 100% accurate है तो यह method आप यूज कर सकते हो किसी भी land को divide करने के लिए वह आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इसको लाइक कीजेगा share कीजेगा थैंक